Hello guys, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज भी मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग Technews लेके आ गया हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। दोस्तों हमने पिछले अपडेट में आपको ये बताया ही था कि 3.6 मिलियन मोबीक्विक यूजर्स का डेटा leak होने की खबर आई है, लेकिन दोस्तों अभी जो न्यूज़ है उसमें ये अलेज किया जा रहा है कि लगभग 10 Crore यूजर्स का डेटा leak हुआ है मोबीक्विक के डेटाबेस से। और आपको भी मैंने ये बताया ही था कि कंपनी ने इस एलिगेशन को डिनाई कर दिया था। उन्होंने कहा था कि उनके डेटा में कोई ब्रीच नहीं हुआ है, फिर भी वो किसी थर्ड पार्टी से अपने डेटा की सिक्योरिटी ऑडिटिंग कराएंगे ताकि लोगों को भी इंश्योर हो सके कि उनके डेटा में ब्रीच नहीं हुआ है। लेकिन दोस्तों इसके बारे में जो अभी लेटेस्ट अपडेट है उसमें आरबीआई ने मोबीक्विक को इन एलिगेशंस को इमीडिएटली प्रोब करने का ऑर्डर दिया है, यानी कि इनकी जांच करने का ऑर्डर दिया है। और साथ में आरबीआई ने यह भी कहा है कि अगर ये एलिगेशन सही हुए और अगर डेटा ब्रीचिंग हुई होगी मोबीक्विक के डेटाबेस से तो उन पर फाइन भी लगाया जाएगा। और दोस्तों मोबीक्विक को पहले ही डेटा ब्रीचिंग को डिनाई करने के लिए क्रिटिसाइज किया ही जा रहा है और साथ में जिस रिसर्चर ने इस ब्रीच के बारे में बताया था तो कंपनी ने उसके खिलाफ भी एक्शंस लेने की बात कही थी और उसके लिए भी इसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है। वैसे दोस्तों अगर आप मोबीक्विक यूज़ करते हैं तो आपको क्या लगता है, क्या आपका भी डेटा leak हुआ है या नहीं, आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों विप्रो जो कि एक बहुत ही बड़ी सॉफ्टवेयर फर्म है, उसने एक Australian based security firm Ampion को एक्वायर करने के लिए एग्रीमेंट साइन किया है। अब एम्पियन को रेवोल्यूशन आईटी और सील नामक दो आईटी सर्विसेज प्रोवाइडर कंपनीज को मर्ज करके बनाया गया था। और दोस्तों इस मर्जर पे विप्रो के सीईओ का कहना है कि एशिया पैसिफिक रीजन में उनकी कंपनी को फास्ट एक्सपेंड करने में ये मर्जर बहुत हेल्प करेगा और इस कंपनी के साथ काम करके वो ऑस्ट्रेलिया में और भी ज़्यादा एक्सपेंड कर पाएंगे। दोस्तों facebook ने कुछ टाइम पहले ही जीआईएफ सर्च इंजन गिफी को 400 मिलियन डॉलर्स में एक्वायर करा था। तो facebook के इस एक्विजिशन के बारे में कुछ अथॉरिटीज़ ने ये वार्निंग दी है कि इस टाइप से बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को नुकसान हो सकता है, क्योंकि गिफी को एक्वायर करने के बाद जो भी उसके एनिमेटेड वीडियोस या क्लिप्स होते हैं जो कि दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे ट्विटर, सिग्नल, टिकटॉक, ये सारे प्लेटफॉर्म्स इन वीडियोस को और इन एनिमेटेड जीआईएफ्स को यूज़ करते हैं। तो हो सकता है कि फेसबुक इन प्लेटफॉर्म को ये इमेजेस वगैरह या फिर वीडियोस वगैरह यूज़ करने से बैन कर दे। और दोस्तों इसी कंसर्न को लेके यूके में इन डेप्थ Investigation होगी इस एक्विजिशन की, ताकि अगर फेसबुक ऐसा कुछ प्लान करे फ्यूचर में तो उसको रिस्ट्रिक्ट किया जा सके। तो दोस्तों ये चीज़ की क्यों जाती है कि कोई भी जब बड़ी फर्म एक्विजिशन करने लग जाती है तो उस पर Investigation होने शुरू हो जाते हैं। तो इसका सिंपल सा रीज़न ये है कि जब भी कोई बड़ी फर्म होती है और बहुत सारे एक्विजिशंस कर लेती है तो इससे कंपटीशन ख़त्म हो जाता है और छोटे-छोटे जो नए स्टार्टअप्स होते हैं उनको फ्लरिश करने का मौका नहीं मिलता और इन बड़ी फर्म्स की मोनोपोली हो जाती है। तो गवर्नमेंट्स नहीं चाहती कि किसी भी फर्म की कोई मोनोपोली हो किसी भी फील्ड में, और इसलिए जब भी कोई बड़ी फर्म एक्विजिशन करती है तो उन पर Investigation किया जाता है और उनको रेगुलेट किया जाता है। दोस्तों सोनी 14 अप्रैल को Xperia event करने जा रहा है और इसकी इन्फॉर्मेशन उसने अपने एक्सपीरिया के यूट्यूब चैनल पे शेयर करी है, जिसमें उन्होंने बताया कि वो किसी नए प्रोडक्ट को अनाउंस करने वाले हैं। अब इस इवेंट के बारे में बहुत सारे रूमर्स है दोस्तों, जिसमें एक रूमर तो ये कहती है कि हो सकता है इस इवेंट में सोनी अपना एक्सपीरिया कॉन्सेप्ट स्मार्टफोन वापस से लाने वाली है और वही इस इवेंट में लॉन्च होगी, जबकि कुछ रूमर्स हैं जो ये कहते हैं कि इस इवेंट में सोनी एक्सपीरिया 5 और 10 लॉन्च होंगे। लेकिन दोस्तों जो भी रूमर्स हैं वो स्मार्टफोन के लॉन्च को ही लेके है, तो बहुत ज़्यादा यही चांसेस हैं कि सोनी अपना कोई स्मार्टफोन ही इस इवेंट में लॉन्च करेगी। वैसे दोस्तों सोनी ने मई 2019 में ही ये अनाउंस किया था कि इंडिया के स्मार्टफोन मार्केट से वो अपना बोरिया बिस्तरा बांध के निकल जाएगी क्योंकि इंडिया में इसके सेल्स बहुत ही वीक थे, बहुत ख़राब थे। तो अब ये देखने वाली बात होगी कि क्या ये जो नया फ़ोन आ रहा है या इसके जैसे और भी जो नए आगे इनके प्लान्स हैं, क्या उसमें इंडिया में भी ये फ़ोन्स लॉन्च होते हैं या नहीं। और दोस्तों अभी हाल ही में हमने आपको अपडेट दी थी कि एप्पल पे ब्राज़ील में टू मिलियन डॉलर्स का फाइन लगा है। तो अभी एक और अपडेट आ रही है और उसमें एप्पल के अगेंस्ट दो लॉसूट और चल रहे हैं, जिसमें पहला है मैकबुक प्रो के बटरफ्लाई कीबोर्ड्स को लेकर और दूसरा है उनके मैकबुक में बेकार डिस्प्ले केबल्स को लेकर, जिसको फ्लेक्सगेट या स्टेज लाइट इफेक्ट भी बोलते हैं। अब दोस्तों फ्लेक्सगेट लॉ सूट में एप्पल पे ये एलिगेशंस हैं कि उसने मैकबुक में बेकार फ्लेक्स केबल लगाए हैं जिससे बैकलाइट अनइवन हो जाती है, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हो। तो इसी को लेकर एक लॉसूट जो है वो फाइल की गई है और उसमें भी प्रोसेसिंग हो ही रही है, तो उसमें फाइनल जजमेंट क्या होगा इसके बारे में हम आपको इस चैनल पर ज़रूर बताएंगे। तो बस दोस्तों अभी के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर इसी तरह के और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। Thank you.